हेलो है दोस्तों, welcome back to Udaan digital. तो आज की हम क्लास स्टार्ट कर रहे हैं और पिछली क्लास में हमने ऑब्जेक्टिव सीरीज स्टार्ट की थी class 10th MP board के छात्रों के लिए, जिसमें एक क्लास हमारी हो चुकी है, उसमें हमने ऑब्जेक्टिव चूज द करेक्ट वाले कुछ क्वेश्चन देखे थे और आज हम आगे उसी के आगे कंटिन्यू चीजों को डिस्कस करेंगे। तो टाइम का यूज करते हुए हम आगे बढ़ते हैं और सबसे पहले अपन लेते हैं आज का पहला प्रश्न ऑब्जेक्टिव वाला। और क्या लिखा है जरा ध्यान समझिएगा। लिखा है एच सी एफ ऑफ 11 एंड 13, H C F of 11 and 13 will be. 11 और 13 का एच सी एफ महत्तम समापवर्तक क्या होगा, एच सी एफ क्या होगा। तो एच सी एफ का मतलब क्या होता है, सबसे पहले आप ये समझें कि एच सी एफ का जो मतलब होता है वो होता है <clears throat> highest common factor, highest common factor, ठीक है, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। कहने का मतलब ये है कि आपको 11 और 13 का एचसीएफ निकालना है तो आपको ऐसा कॉमन नंबर ढूंढना पड़ेगा जो 11 को भी डिवाइड कर दे और 13 को भी डिवाइड कर दे। तो इन चारों ऑप्शन में आपको ऐसा कौन सा ऑप्शन मिल रहा है जिससे 11 भी डिवाइड हो रहा है और 13 भी डिवाइड हो रहा है। 11 से 11 से 11 डिवाइड होता है पर 13 डिवाइड नहीं होता। 11 का भाग इस 11 में तो जाएगा पर 13 में नहीं जाएगा, ये ऑप्शन नहीं है। 13 का भाग 13 में जाएगा पर 11 में नहीं जाएगा, तो ये ऑप्शन भी नहीं है। 143 का भाग तो दोनों में नहीं जा रहा है, तो ये ऑप्शन भी नहीं होगा। एक एक ऐसा नंबर है, एक एक ऐसा नंबर है जो 11 को भी डिवाइड कर सकता है और 13 को भी डिवाइड कर सकता है, और एक दुनिया का एकमात्र ऐसा नंबर है जो दुनिया के हर एक इंटीजर को डिवाइड कर सकता है, है ना। तो ये दोनों प्राइम नंबर हैं और जब भी कोई दो प्राइम नंबर होता है तो उनका एचसीएफ हमेशा क्या होता है, एक होता है। तो आपका सही आंसर हो गया 1। आइए अगले प्रश्न की ओर तरफ बढ़ते हैं। तो अगला प्रश्न आपके पास क्या है, आपको यहां पर एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन गिवन है और ये हम शायद कल की क्लास में और डिस्कस कर चुके थे, डिस्क्रिमिनेंट वाला मैटर। मैंने आपसे कहा था कि मेरी जेब में पैसे हैं, 10 रुपए हैं, 20 रुपए हैं, 50, मतलब प्लस में है, तो मैं कह सकता हूं कि ये एक रियल बात है। क्या कह सकता हूं, ये एक रियल बात है। अगर मैं कहूं कि मेरी जेब में पैसे नहीं है, मतलब 0 रुपए हैं, तो ये भी रियल है, मेरी जेब में हो सकता है पैसे नहीं हो। पर क्या मैं ये कह सकता हूं कि मेरी जेब में माइनस दस रुपए हैं? बोलो, कह सकता हूं? बिल्कुल भी नहीं। तो ये इमेजिनरी होता है। दैट मीन्स अगर डी डिस्क्रिमिनेंट जो है वो अगर माइनस वाला हुआ, नेगेटिव हुआ, तो हमेशा जो रूट्स होंगे वो इमेजिनरी होंगे, और अगर डी या तो जीरो हो या जीरो से बड़ा हो तो रूट्स हमेशा रियल होंगे। तो आप यहां पर देखिए, इसने कहा है in quadratic equation a x square plus b x plus c equal to zero, if इसमें, इसमें क्या हो, b square minus four a c, b square minus four a c means क्या, डिस्क्रिमिनेंट। डिस्क्रिमिनेंट जो हो वो जीरो से क्या हो, छोटा हो। सर जीरो से छोटा होना मतलब माइनस में होना। तो इसने यहां क्लियर कर दिया कि जो डी है इस इक्वेशन में जो डी है वो माइनस में है, और मैंने आपसे कहा कि क्या मेरी जेब में माइनस में रुपए हो सकते हैं? बिल्कुल भी नहीं हो सकता। तो ये केवल एक कल्पना है, एक इमेजिन है, तो इसीलिए हम कहेंगे यहां पर जो रूट्स होंगे वो रियल नहीं होंगे। तो दो ऑप्शन तो आपके हो गए गलत, रियल तो नहीं होंगे सर, ठीक है, तो क्या होंगे सर? नॉट रियल होंगे। रियल नहीं होंगे तो क्या होंगे? नॉट रियल होंगे। रूट्स रियल नहीं होंगे, इमेजिनरी होंगे। नॉट रियल आता या फिर इमेजिनरी, एक ही बात है, कल, कल, काल्पनिक होते, इमेजिनरी होंगे। तो रूट्स क्या होंगे? इमेजिनरी होंगे, रियल नहीं होंगे। अगला प्रश्न देखो क्या लिखा है, नेसेसरी कंडीशन ऑफ सिमिलरिटी, दो ट्रायंगल सिमिलर, ये भी हम कल डिस्कस कर चुके हैं। सिमिलर मतलब क्या होता है सर? सिमिलर मतलब होता है एक जैसा दिखना, और कॉन्ग्रुएंट मतलब होता है जुड़वा। मतलब यहाँ पर जो बात हो रही है वो पिता और पुत्र वाली कहानी है, ठीक है। पिता और पुत्र एक जैसे दिखते हैं पर साइज में बरोबर नहीं होते, पापा बड़े होते हैं, बेटा छोटा होता है, पर दिखते एक जैसे हैं, इसलिए उनको हम बोलते हैं सिमिलर है। तो जब कोई दो ट्रायंगल सिमिलर होते हैं तो उसकी कंडीशन क्या होती है? तो एंगल एंगल सिमिलरिटी रूल लगा सकते हैं। एंगल एंगल एंगल, तीनों एंगल अगर सेम हो तो सिमिलरिटी होगी। एंगल एंगल सिमिलरिटी लगा सकते हैं, एंगल साइड एंगल सिमिलरिटी लगा सकते हैं। तो यहाँ पर तीनों की तीनों प्रॉपर्टी सही है, आप एंगल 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 प्रॉपर्टी लगा के सिमिलर दिखा सकते हैं। दो एंगल इक्वल होंगे तो भी बात वही होगी, तीसरा ऑटोमेटिकली इक्वल हो जाएगा। दो एंगल और उनके बीच की एक साइड को भी लेके हम सिमिलरिटी दिखा सकते हैं। तो हमारे जो ऑप्शन हो जाएँगे ऑल द एबो, सारे के सारे ऑप्शन जो है वो सारे ही सिमिलरिटी को डिफाइन करते हैं। अगर किन्हीं भी दो ट्रायंगल में इन तीन चीजों में से कोई भी एक चीज है, किन्हीं भी ट्रायंगल में इन तीन चीजों में से कोई भी एक चीज है तो उनको हम सिमिलर कह सकते हैं। मतलब ये तीनों की तीनों जो कंडीशन है ये सिमिलरिटी की कंडीशन से, दैट मींस आंसर होगा ऑल ऑफ एबो, सारे के सारे आंसर इसके सही है। अगला सवाल देखिए सर, ये ट्रिग्नोमेट्री का जो पार्ट है one plus tan square theta, one plus tan square theta, तो ये एक आइडेंटिटी है और इसका वैल्यू जो होता है वो होता है सेक स्क्वायर थीटा। सबको ये याद होगा क्योंकि आप Class 10th पढ़ चुके हो, मैं तो केवल ऑब्जेक्टिव की बात कर रहा हूँ, बेसिक की बात बिल्कुल कर भी नहीं रहा हूँ, क्योंकि अब हम एग्जाम के पास में हैं, हम टेंथ स्टार्ट नहीं कर रहे तो बेसिक्स पढ़ेंगे। आपको ये पता होना चाहिए कि one plus tan square equal to sec square theta होता है। ये एक आइडेंटिटी होती है, ऐसे ही दो आइडेंटिटीज और होती है जो आपको पता होना चाहिए। हो सकता है एग्जाम में इसकी जगह वो पूछ ले, sine square theta plus cos square theta equal to क्या होता है वन, ये एक आइडेंटिटी होती है। एक और होती है वन प्लस टेन वाली तो आपने लिख ली, one plus tan square theta क्या होता है सर, ये होता है sec square theta, identity number दो। और तीसरी आइडेंटिटी होती है one plus cot square theta, और ये होता है कोसेक स्क्वायर थीटा के बराबर। किसके बराबर होता है ये? कोसेक स्क्वायर थीटा। तो ये हो गया आपका identity number third, identity number third. तो ये तीनों आइडेंटिटी आपको याद होनी चाहिए। तो फिलहाल हमारा जो आंसर हो जाता है one plus tan square theta equal to what, cos square theta, sorry sorry sorry, one plus tan square equal to sec square theta. ठीक है, यहाँ तक किसी को डाउट? चलिए अगला सवाल देखिएगा, अच्छा सवाल है, देखिएगा यहाँ पर, if the shadow of a person equal to the height of the angle of elevation.
of the sun will be, तो यहाँ पर सवाल में क्या है, एक बार रिपीट करो, अच्छे से पढ़ो। If the shadow of the person, if the shadow of a person, एक आदमी की परछाई क्या हो, उसकी हाइट के बराबर हो। मतलब सपोज मान लीजिए, मान लीजिए सर कि है क्या, मान लीजिए यहाँ पर है सूर्य, ठीक है, यहाँ पर सूर्य है और इस सूर्य की जो, और यहाँ पर एक है आदमी, ठीक है, एक सूर्य है और एक आदमी है जो कि मान लीजिए यहाँ पर खड़ा है। तो होगा क्या, इस सूर्य की जो किरण आएगी, इस सूर्य की किरण जो आएगी वो यहाँ से जाएगी, तो उस आदमी की जो परछाई बनेगी वो कहाँ बनेगी, परछाई होगी सर यहाँ पर। आदमी की जो शेडो बनेगी वो यहाँ पर बनेगी। तो वो कह रहा है कि आदमी की जो हाइट है और उसकी जो शेडो है ये दोनों क्या है, बरोबर है, ये दोनों क्या है, बरोबर है। सर अगर ये दोनों बरोबर होगी ना, ये साइड और ये साइड इक्वल होगी, तो हमें पता है कि किसी भी ट्रेंगल में अगर दो साइड इक्वल है, और चूँकि यहाँ तो राइट एंगल ट्रेंगल बनेगा क्योंकि आदमी खड़ा है मतलब परपेंडिकुलर है, तो ये राइट एंगल ट्रेंगल हो गया। और हमें पता है कि किसी भी ट्रेंगल में अगर दो साइड इक्वल हैं तो उनके सामने के एंगल भी इक्वल होते हैं। इसका मतलब कि ये वाला इस साइड के सामने का ये एंगल और इसके सामने का ये एंगल, ये दोनों के दोनों कोने जो होंगे वो क्या होंगे, बराबर होंगे। ये दोनों एंगल जो होंगे, ये दोनों एंगल क्या होंगे, बराबर होंगे। अब आप सोचो ये 90 डिग्री है तो जाहिर सी बात है ये दोनों 45 45 होंगे, तो बस आपका आंसर हो गया। तो अब से आपको याद रखना है, ये तो मैंने एक्सप्लेन किया, पर आपको ये याद रखना है, इतना दिमाग वहाँ नहीं दौड़ाना एग्जाम में, आपके पास समय कम होता है, तो आपको ये समझना पड़ेगा साहब कि जब भी आदमी और उसकी परछाई बराबर हो तो एंगल ऑफ एलिवेशन हमेशा 45 डिग्री ही होगा। 45 डिग्री होगा तो ही आदमी की हाइट और परछाई बराबर होगी। यहाँ पर आदमी की जगह ट्री भी आ सकता है, पेड़ भी आ सकता है कि एक पेड़ है और उसकी परछाई दोनों बरोबर है। अगर पेड़ और उसकी परछाई बरोबर है तो इसका मतलब पक्का पक्का एलिवेशन एंगल 45 डिग्री होगा, हाँ या ना। अगला सवाल देखो जरा फटाफट, ठीक है। Next, PE plus PE not, यहाँ पर पी लिख लेना सर, पी छपा नहीं है, ठीक है। तो probability of event, probability of any event, कोई घटना होने का चांस और कोई घटना नहीं होने का चांस, पीई नॉट, ठीक है। तो हमेशा किसी घटना के होने और नहीं होने का जो चांस होता है वो टोटल वन होता है। ध्यान रहे, अगर ये भी सही है और अगर परसेंटेज में बोलें तो किसी घटना के होने और किसी घटना के नहीं होने का जो चांस होता है वो हंड्रेड परसेंट होता है। क्या होता है? Hundred percent. Hundred percent का मतलब होता है हंड्रेड परसेंट को अगर हटाएँगे तो परसेंट, मतलब कि ये वन के बराबर होता है। कहने का मतलब ये है कि सर हंड्रेड परसेंट का जो वैल्यू होता है वो वन के बराबर ही होता है। तो अगर परसेंटेज में आंसर दिया हो तो आप हंड्रेड परसेंट लिखेंगे और अगर परसेंटेज नहीं लगा है तो आप वन लिखेंगे। वन का वैल्यू ही हंड्रेड परसेंट होता है, हंड्रेड परसेंट का वैल्यू ही वन होता है, ठीक है। चलिए, तो ये एक सवाल था आपका, किसी भी घटना के होने और नहीं होने का चांस जो होता है वो टोटल मिला के वन होता है। यहाँ पर एक सवाल और बन सकता है, उसको भी हम डिस्कस कर लेते हैं। कभी कभार ये बोलता है कि सर पीई का जो वैल्यू है, पीई का जो वैल्यू है वो 0.4 है, तो बताओ पीई नॉट क्या होगा। तो हमें ये चीज पता होनी चाहिए कि सर हम जानते हैं कि पीई और PE naught, probability of event, probability of not any event is equal to क्या होता है? हमेशा वन होता है। क्या होता है साहब? वन होता है। पीई का वैल्यू आपके पास है पीई 0.4 है प्लस पीई नॉट आपको निकालना है। तो पीई नॉट क्या हो जाएगा साहब? पीई नॉट हो जाएगा one minus zero point four that means आपका आंसर होगा ज़ीरो पॉइंट सिक्स। क्या हो जाएगा? ज़ीरो पॉइंट सिक्स। तो किसी भी घटना, किसी भी घटना की होने और नहीं होने का जो चांस होता है वो होता है वन। दोनों मिला के वन होता है, ठीक है? दोनों होने, दोनों को मिला के वन होता है। जैसे मान लो हमने एक डायस को थ्रो किया, एक पासा उछाला, तो पासे में टोटल छह चीजें होती है, तो या तो एक आ सकता है, या तो दो, या तो तीन, ऐसे छह तक कुछ भी आ सकता है। पर सारी घटनाओं को अगर हम मिलाएँगे तो आंसर वन आएगा, ठीक है? आंसर क्या आएगा? वन आएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो अगला जो सवाल है वो फिर से क्वाड्रेटिक इक्वेशन से आया है। The nature of roots, the nature of roots of the equation will be. तो वही बात रियल इक्वल, आपको रियल और इक्वल बताने के लिए तीन चीजें होती है। अगर डी का मान जीरो हो, अगर डी का मान जीरो हो, जो रूट्स होंगे वो क्या होंगे? रूट्स जो होंगे, देखो तीन चीजें हो सकती है, फिर से रिपीट करते हैं भाई इसको। या तो डी जीरो आएगा, या तो डी जो है वो जीरो से छोटा आएगा, ठीक है, या तो डी जो है वो जीरो से बड़ा आएगा। जीरो से बड़े का क्या मतलब हुआ सर? जीरो से बड़ा मतलब डी का मान या तो प्लस का होगा, या तो डी का मान माइनस का होगा, या तो डी का मान जीरो के बराबर होगा। तो इन तीनों केसेस में आपको चीजें क्या समझनी है कि अगर ये कंडीशन आई, अगर ये कंडीशन आई, डी अगर माइनस में हो तो रूट्स क्या होंगे सर? पहले भी डिस्कस करती कर चुके हैं, रूट्स जो होंगे वो इमेजिनरी होंगे। क्या होंगे? रूट्स जो होंगे वो इमेजिनरी होंगे। क्या होंगे? रूट्स इमेजिनरी होंगे और, और डिफरेंट होंगे, इक्वल नहीं होंगे, अनइक्वल होंगे। क्या होंगे? अनइक्वल। दोनों रूट्स बराबर नहीं होंगे, अलग अलग आएंगे। अगर d का मान जीरो है तो मैंने पहले ही डिस्कस किया था कि मेरी जेब में पैसे नहीं है, तो ये रियल हो सकता है। दैट मीन्स रूट्स क्या होंगे? रूट्स होंगे सर रियल, और यहां पर d का मान जीरो है, इससे रूट्स जो होंगे वो इक्वल होंगे। रूट्स क्या होंगे? इक्वल, मतलब अल्फा और बीटा दोनों ही मान सेम आएंगे। यहां पर देखिए d जो है वो जीरो से बड़ा है, मतलब मेरी जेब में पैसे हैं, तो ये बात भी रियल हो सकती है। और यहां पर भी जो रूट्स होंगे वो अनइक्वल होंगे। तो बात को समझना, इक्वल रूट कब होते हैं? इक्वल रूट तभी होते हैं जब डी का मान जीरो हो, नहीं तो डिफरेंट डिफरेंट ही होना है, ठीक है। रियल रूट कब होंगे सर? रियल ही होते हैं, केवल एक ही कंडीशन में रूट्स इमेजिनरी होंगे जब डी का मान माइनस में हो। तो आप बताना, अगर मैं यहां से डी निकालूं, इस सवाल के लिए हम डी निकालें, तो डी बराबर क्या होता है सर? डी बराबर होता है b square minus four A C. बोलो हाँ या ना? डी बराबर b square minus four A C. यहां पर बी का वैल्यू कितना है सर? बी का जो वैल्यू आ रहा है वो कितना आ रहा है? वन। ये बी हो गया, ए का वैल्यू क्या हो गया? वन, और सी का वैल्यू क्या हो गया? माइनस वन। तो बी मतलब वन, वन का square one, minus four, A का वैल्यू वन और सी का वैल्यू माइनस वन, ठीक है। तो ये one minus minus plus four, तो आंसर कितना आ गया आपका? फाइव। तो डी का जो वैल्यू आया वो क्या आया? फाइव आया। डी का वैल्यू जो आया वो क्या आया? फाइव आया। डी का वैल्यू फाइव आया, इसका मतलब डी का मान जो है वो जीरो से बड़ा है, इस कंडीशन की बात हो रही है। डी का मान जो है वो जीरो से बड़ा है, डी का मान जीरो से बड़ा हो तो हम क्या कहेंगे? रूट्स जो होंगे वो रियल होंगे और अनइक्वल होंगे। कहां पर लिखा है रियल और unequal? Option B, option B आपका सही आंसर, ठीक है। चलिए अगला सवाल देखिए।
The eleventh term of an AP, आपको एक एपी गिवन है, एपी क्या गिवन है, minus three, minus one by two, two और ऐसे जा रहा है, और इसमें हमसे इलेवेंथ टर्म पूछा है। तो हम सब बहुत अच्छे से जानते हैं कि अगर हमें ग्यारहवां पद निकालना है, ग्यारहवें नंबर का टर्म निकालना है, तो जो भी टर्म निकालनी है, जो भी टर्म आपको निकालनी है उससे एक बार कम डी जोड़ना है। एक बार कम डी मतलब दस डी, किसमें जोड़ना है, ए में। तो ये आपका होता है फार्मूला। अगर आपको ग्यारहवां टर्म निकालना है तो दस डी जोड़ना है, अगर आपको बीसवां टर्म निकालना है तो उन्नीस डी जोड़ना है, अगर आपको सौवां टर्म निकालना है तो निन्यानवे डी जोड़ना है, अगर आपको पचासवां टर्म निकालना है तो पचास डी जोड़ना है, अगर आपको इक्यावन टर्म जोड़ना है, निकालना है तो जो भी यहाँ हो, जो भी नंबर, जैसे मान लो आप ए एन निकाल रहे हो, एनवा टर्म निकालना है तो ए में आप इससे कम, इससे कम जोड़ोगे, ए में इससे कम क्या डी जोड़ोगे, ठीक है यहाँ तक। चलिए तो अब हम यहाँ देखेंगे हमें ग्यारहवां पद चाहिए तो ए का मान कितना है सर, माइनस थ्री प्लस दस, डी का मान कितना है सर, माइनस तीन से आधा हो गया, मतलब जो डी का मान है वो मुझे लग रहा है ढाई है, कितना है ढाई, एक बार आप चेक कर लो, डी का मान कितना है ढाई है, ये आधा है ये, तो आधे में से तीन घटाओगे, ध्यान से देखो, आधे में से माइनस के आधे में से क्या घटाओगे, माइनस के तीन घटाओगे, बस यही बच्चा गलती करेगा। आपको इसमें से इसको घटाना है, माइनस एक बटे दो में से माइनस तीन को घटाना है, माइनस तीन को घटाना है, माइनस थ्री को माइनस करना है। तो अब क्या हो जाएगा सर, ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो आंसर आएगा minus one by two minus minus plus three. Sir तीन में से आधा जाएगा तो क्या बचेगा, ढाई बचेगा, ढाई बचेगा ना, ढाई मतलब पांच बटे दो। डी का मान कितना आ गया सर, डी का मान आ गया पांच बटे दो, डी का मान कितना आ गया आपका पांच बटे दो। तो यहाँ पर पुट कर दीजिए सर, यहाँ हम डी का मान रख देंगे पांच बटे दो, दो से कितनी बार कटेगा ये पांच बार, तो आंसर कितना है माइनस तीन प्लस पच्चीस, पच्चीस में से तीन घटाएं कितना आएगा बाईस। तो यही आपका हो गया ए इलेवन। ग्यारहवें नंबर का जो टर्म होगा वो होगा बाईस, ग्यारहवें नंबर का टर्म क्या होगा बाईस होगा, बरोबर है। अगला सवाल देखो sir, sum of the first five term of multiple of three, तीन के मल्टीपल के शुरू के पांच, शुरू के पांच तीन के मल्टीपल जो होते हैं उनका सम क्या होगा। तो शुरू के पांच मल्टीपल क्या होते हैं, थ्री वन जा three, six, nine, twelve and fifteen हो गए पांच। इनको हमें जोड़ना है तो सर कुछ भी नहीं करना है, जब भी इसका सम निकालना हो तो क्या करो, बीच का पद उठा लो नौ, बीच का पद उठा लो, sum equal to middle term, sum equal to middle term multiply number of terms. अगर सीरीज कंटिन्यू है तो आप क्या करोगे, जो भी सीरीज है उसका मिडिल टर्म उठा लोगे, मतलब नौ, और कितने टर्म है पांच, तो आंसर आएगा फोर्टी फाइव। आंसर क्या आएगा फोर्टी फाइव। अगर आप इनको जोड़ोगे तो भी फोर्टी फाइव ही आएगा साहब, ठीक है, पर टाइम लगेगा। तो आपको यहां पर ये लॉजिक लगाना है कि कभी भी किसी कंटिन्यू सीरीज का सम निकालना हो तो उस सीरीज में बीचों बीच का नंबर क्या है उसको उठा लो और कितने पद हैं उससे गुणा कर दो, तो आपको आंसर मिल जाएगा, ठीक है। तो प्रश्न नंबर बीस आपका ये हो गया। इक्कीस पर आते हैं। If the perimeter and the area of the circle are numerically equal, ठीक है। Then the radius of the circle, वो कह रहा है कि एक सर्कल है, एक सर्कल है जिसका, वो कह रहा है कि एक सर्कल है साहब, एक सर्कल है जिसका पेरीमीटर, जिसका पेरीमीटर क्या होता है सर? पेरीमीटर होता है टू पाई आर, ठीक है। पेरीमीटर क्या होता है साहब? टू पाई आर, जिसका पेरीमीटर और एरिया दोनों क्या है? बराबर है। एरिया क्या होता है? पाई आर स्क्वायर. तो वो कह रहा है कि पेरीमीटर और एरिया दोनों बराबर है, ए इक्वल टू क्या है? पी है। तो ए का वैल्यू क्या होता है? पाई आर स्क्वायर, पी का वैल्यू क्या होता है? टू पाई आर, ये दोनों क्या है? बराबर है। तो आप खुद सोचो, पाई से पाई उड़ा दें, पाई से पाई उड़ा दें, हमसे पूछा है रेडियस, तो आप सोचो इस आर से यहाँ पर एक आर है, यहाँ पर दो है तो कट जाएगा, तो आर का मान कितना आ गया सर? दो सेंटीमीटर। अगर आर की वैल्यू दो होगी ना तो पेरीमीटर और एरिया इक्वल आएगा। तो पूछा है आर क्या होगा सर? आर होगा दो यूनिट, आर क्या होगा? दो यूनिट, ठीक है। चलिए अगला सवाल देखिए, slant height of the cone, cone की स्लैंट हाइट क्या होती है? कोण क्या होता है सर? कोण इसको कहते हैं, ठीक है। और इसकी जो स्लैंट हाइट होगी, ये जो वाली हाइट है, ये वाली जो हाइट है ना, इसको हम बोलते हैं स्लैंट हाइट। देखिएगा ये वाली जो हाइट, इसी को हम बोलते हैं सर स्लैंट हाइट। क्या बोलते हैं इसको? ये वाली जो हाइट है इसको बोलते हैं साहब, इसको बोलते हैं साहब स्लैंट हाइट। क्या बोलते हैं? Slant height. कलर शायद आपको विजिबल नहीं हो रहा होगा या हो रहा है, ठीक है। इसको बोलते हैं स्लैंट हाइट, इसको एल से डिफाइन करते हैं। अब आप खुद सोचो, आप खुद सोचो यार दोस्त, अगर मैं ये देखूं कि यहां से परपेंडिकुलर डाला और यहां पर, और हमें ये पता करना है, तो आपको नहीं लगता कि ये हाइपो, ये हाइट हो गई, ये रेडियस हो गई, और आपको हाइपोटेनियस निकालना है, हाइपोटेनियस। तो अकॉर्डिंग टू पाइथागोरस, पाइथागोरस क्या कहता है कि जो स्लैंट हाइट होगी उसका स्क्वायर अदर टू साइड के स्क्वायर के सम के इक्वल होता है, अकॉर्डिंग टू पाइथागोरस। अगर हमें स्लैंट हाइट निकालनी है तो ये स्क्वायर हटाना पड़ेगा, अगर स्क्वायर हटेगा तो उधर क्या लगेगा? रूट लगेगा साहब। तो root of H square plus R square, तो यही आपकी होगी स्लैंट हाइट। क्या ये फार्मूला आपको कहीं पर दिख रहा है? एल इक्वल टू, यहाँ पर गलती से इसने आई छाप दिया है, एल स्क्वायर इक्वल टू, यहाँ फिर रूट नहीं आएगा, ध्यान दो, अगर यहाँ स्क्वायर आएगा तो यहाँ रूट नहीं आएगा, मतलब ये तो गलत हो गया। अच्छा यहाँ स्क्वायर हटा तो यहाँ रूट आ गया, मतलब ये वाला आपका ऑप्शन सही हो गया। यहाँ स्क्वायर है तो यहाँ रूट नहीं आना था, यहाँ रूट है पर यहाँ क्या आ गया? स्क्वायर नहीं है, तो ये भी गलत। तो सही ऑप्शन आपका क्या हो गया? बी वाला। सही ऑप्शन क्या हो गया? Option B. देखिए एग्जाम में क्या होता है, आपको चीजें आती है फिर भी आप कंफ्यूज हो जाते हो क्योंकि सारे ऑप्शन आपको एक जैसे दिखते हैं। आपको छोटी छोटी चीजों को बारीकी से समझना पड़ेगा और देखना पड़ेगा। यहाँ स्क्वायर आया तो यहाँ रूट नहीं आएगा, पहली चीज। तो यहाँ स्क्वायर है, यहाँ रूट है, गलत हो गया। यहाँ भी स्क्वायर है, यहाँ भी रूट है, सी भी गलत हो गया। अब बचे बी और डी, तो बी और डी में क्या है कि इस पर स्क्वायर आना चाहिए, यहाँ नहीं आ रहा है, ठीक है, तो वो भी गलत हो गया। तो आपका ऑप्शन सही कौन सा आ गया? बी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर है। अगला सवाल देखिए, which of the following can not be probability of event. किसी भी इवेंट, अभी हमने डिस्कस किया था, कभी भी किसी घटना का जो चांस है वो एक से ज्यादा नहीं हो सकता, एक से ज्यादा नहीं हो सकता। तो दो बट्टे तीन का मतलब सर होता है, तीन का भाग दोगे तो जीरो पॉइंट सिक्स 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 आएगा। देखो ये एक से कम है, एक से कम है, मतलब ये जो वैल्यू है वो एक से कम है, मतलब ये प्रोबेबिलिटी हो सकती है। कह रहा है कौन सी इसमें से प्रोबेबिलिटी नहीं हो सकती, इसका वैल्यू माइनस में आ रहा है। एक चीज ये देखो सर, किसी भी घटना के होने का चांस माइनस में भी नहीं हो सकता।
कोई भी घटना प्रोबेबिलिटी हमेशा जो होती है, प्रोबेबिलिटी का आंसर हमेशा एक से छोटा या एक के बराबर हो सकता है और जीरो से बड़ा या जीरो के बराबर होता है। मतलब जो प्रोबेबिलिटी होती है उसकी जो रेंज होती है वो कहां से कहां तक होती है सर? उसकी जो रेंज होती है वो जीरो से लेके एक तक होती है। जीरो भी हो सकता है और एक भी हो सकता है, ठीक है, जीरो भी आएगा और एक भी आएगा। जीरो से छोटी मतलब माइनस में नहीं हो सकती, एक से बड़ी नहीं हो सकती, तो ये एक से छोटी है चलेगा, माइनस में नहीं हो सकती सर, तो can not be probability. That means हमें यहां समझ आ गया कि ये जो है ये प्रोबेबिलिटी नहीं हो सकती, सही आंसर हो गया। पंद्रह परसेंट का मतलब होता है जीरो पॉइंट वन फाइव, पंद्रह परसेंट मतलब क्या, पंद्रह परसेंट, that means zero point one five. तो जीरो पॉइंट वन फाइव एक से बड़ा है, सॉरी जीरो से बड़ा है और एक से छोटा है, तो ये भी प्रोबेबिलिटी हो सकती है। पॉइंट सेवन जीरो से बड़ा है और एक से छोटा है, तो ये भी प्रोबेबिलिटी हो सकती है, पर माइनस में प्रोबेबिलिटी नहीं हो सकती है। तो पूछा क्या है, which of the following can not be probability, ये प्रोबेबिलिटी नहीं हो सकती। हमेशा प्रायिकता प्रोबेबिलिटी जीरो से बड़ी और एक से छोटी होती है, या जीरो या एक भी हो सकती है, इसके अलावा कुछ भी नहीं हो सकता। एक से बड़ी दो तीन चार कभी भी नहीं हो सकती, जीरो से छोटी माइनस में कभी भी नहीं हो सकती, ठीक है। तो हमेशा प्रोबेबिलिटी जो होगी वो जीरो और एक के बीच या जीरो या एक होगी, ठीक है। चलिए अगला सवाल देखिएगा आपका नेक्स्ट। चलिए तो यहाँ तक आज की जो हमारी जो सीरीज थी या जो स्लाइड्स थी वो यहाँ तक एंड हो चुकी है। तो ये हमारा एक पार्ट था ऑब्जेक्टिव, जिसमें हमने तेईस सवाल किए हैं, तेईस क्वेश्चन सॉल्व किए हैं, और इन तेईस में से उम्मीद है कि आपके एग्जाम में जो छह सवाल होने हैं वो आपसे बन जाएंगे। इनमें से अगर कोई क्वेश्चन नहीं भी आया तो यकीन मानिए जितने सवाल हमने किए हैं, जो हमने कॉन्सेप्ट समझा है, इन कॉन्सेप्ट के बेस पर आप नया सवाल भी क्रैक कर जाओगे एग्जाम में। तो इनको एक बार रिवाइज कर लें, चीजों को समझ लें अच्छे से, रट्टा ना मारे, कॉन्सेप्ट को समझें, तो हो सकता है ये नहीं कोई और सवाल आए, पर अगर आपका कॉन्सेप्ट क्लियर है तो आप उसका आंसर दे देंगे साहब, ठीक है। तो ये आज की हमारी क्लास वन और क्लास टू आज की हो गई। दो क्लास में हमने क्या सीखा, चूज द करेक्ट। अगली क्लास में हम लेकर आएंगे आपके लिए ट्रू फॉल्स या फिर मैच द कॉलम या फिर आपका आ जाएगा वन वर्ड, ठीक है। तो ये सारे के सारे जो तीस नंबर का कंटेंट है वो हम आपका कवर करेंगे, जिसमें से हम चूज द करेक्ट वाला कंप्लीट कर चुके हैं। तो आगे की क्लास में हम डिस्कस करेंगे मैच द कॉलम या फिर ट्रू फॉल्स। जब हमारा ये पूरा कंटिन्यू हो जाएगा तो फिर हम और आपके लिए कुछ एक्स्ट्रा, अगर समय और रहा तो कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चंस और लेके आएंगे जिनको हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए, आप सभी का इस वीडियो को इतना प्यार मिला, बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू। फिर मिलते हैं अपने अगले वीडियो में। उम्मीद है आपको हमारे वीडियो का फिर से इंतजार होगा। बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू।